चैनल पे नए हैं देखिए सब्सक्राइब का यहाँ पे लाल बटन है और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। rail vikas nigam ltd, आज आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि मैंने पहले भी इस पे वीडियो बना चुके हैं, लेकिन अभी जिस हिसाब से वॉलेटाइल है मार्केट अपनी, उसमें ये हाल ही में लिस्टेड 11 अप्रैल को ये स्ट्रॉन्ग कंपनी डटी हुई है और अभी भी ये जब से लिस्ट हुई है तब से करीब करीब कितने परसेंट का रिटर्न दे रही वो भी मैं दिखाऊंगा। तो हमें क्यों इसको कंसीडर करना चाहिए, हमें क्यों छोटी प्राइस का स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए? अगर लगता है आपको मेरी बातों से तो आप भी समझें, जानें, अपनी रिसर्च कीजिए और फिर चाहें तो आप थोड़ा-थोड़ा करके लेते रहिएगा। आइए पहले जान लेते हैं बेसिक चीज़ें। rail vikas nigam ltd जो hdfc bank के चार्ट में हम देख रहे हैं, डेटा प्रोवाइड किया है इन्होंने कि आज का जो भाव है वो है तेईस रुपये पच्चीस पैसे। आज है 21 मई 2019 और टाइम हो रहा है एक बज के तिरपन मिनट। मार्केट अभी खुली है। इसका जो मार्केट कैपिटल है चार हज़ार नौ सौ तिरासी करोड़ का है और फेस वैल्यू 10 की है। हाँ, लिस्टेड सिंस 11 अप्रैल 2019 और 6 मंथ का रिटर्न मीन्स कि सिक्स छः महीने पहले तो ये लिस्टेड नहीं हुई थी, लेकिन अमूमन जो भी है ये अभी तक का ये बाईस दशमलव ज़ीरो पाँच परसेंट का रिटर्न दे रही है। तो एक अच्छा रिटर्न है अभी तक, क्योंकि इसकी लिस्टिंग की प्राइस वो भी मैं बताऊंगा। और जो पी रेशियो है इसका टेन पॉइंट टू वन है, अर्निंग पर शेयर है दो रुपये चौंतीस पैसे, प्राइस टू बुक है वन पॉइंट टू थ्री का, डिलीवरेबल है forty six percent, dividend yield three point one zero percent का है। अब डिविडेंड यील्ड यहाँ पे क्यों बता रहा है, क्योंकि अभी तो लिस्ट हुई है, अभी किसी को डिविडेंड दिया नहीं है। तो ये कंपनी बहुत सालों से काम करी, तो जो भी अपना कंपनी लाभांश वगैरह जो भी अपनी देती रही होगी वो रेल मंत्रालय को देती रही होगी, क्योंकि सारा कुछ रेल मंत्रालय ही इस कंपनी के पीछे खड़ा हुआ है। तो एनएसई पे ज़रा एक नज़र देख लेते हैं आज की क्या पोजीशन है। अगर हम देखें तो अभी ये तेईस पच्चीस पे ट्रेड कर रहा है। जो प्रीवियस क्लोजिंग थी इसकी तेईस रुपये नब्बे पैसे की, ये कल की थी। ओपन हुआ था चौबीस रुपये पे और हाई बनाया था चौबीस दस पैसे का, चौबीस रुपये दस पैसे का, और लो बनाया था तेईस रुपये दस पैसे का। और जो बाई क्वांटिटी है तो यहाँ पे नौ लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ दस के आसपास अभी चल रही है। और जो सेल क्वांटिटी है यहाँ पे सत्ताईस लाख ग्यारह हज़ार समथिंग है। तो आप से देख रहे हैं कि यहाँ पे ज़बरदस्त बिकवाली हुई है <clears throat> सॉरी, और इस वजह से इस पर दबाव है। कल क्या हुआ था कि 20 अप्रैल को परसों जो संडे को एग्जिट पोल्स आए तो कल ज़बरदस्त चौदह परसेंट के आसपास, चौदह सॉरी चौदह परसेंट नहीं, चौदह सौ अंक के आसपास हमारा जो है सेंसेक्स उछाल मारा था, निफ्टी भी 400 के आसपास जंप किया था। इस वजह से सारे स्टॉक्स में जिनमें पोटेंशियल था काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए थे, काफ़ी परसेंट वो जाके बंद हुए थे ऊपर। तो उस लिहाज से यहाँ पे आज की सिचुएशन है कि आज थोड़ी सी डाउन साइड है सारे मोस्टली स्टॉक्स में, सेंसेक्स भी 200 परसेंट के आसपास का डाउन साइड दिखा रहा है। तो आइए अब हम देख लेते हैं एक बेसिक चार्ट पे मनी कंट्रोल की साइड पे कि जब यहाँ पे 11 अप्रैल को ये लिस्ट हुआ था तो उन्नीस रुपये पे प्राइसिंग पे इसकी लिस्टिंग हुई थी, उन्नीस रुपये पाँच पैसे की। और यहाँ पे चलते चलते फिर ये बनाया था हाई इसने छब्बीस रुपये पंद्रह पैसे का, और फिर लगातार फिर ये चलता रहा धीरे धीरे, और आ, आज जो है तेईस रुपये नब्बे पैसे की लास्ट क्लोजिंग इसकी जो थी। तो कहने का तात्पर्य बहुत सारी कंपनियां लिस्ट हुई हैं, जैसे कि आप polycab इंडिया भी ले लें उनमें से, तो वो भी अपने लिस्टिंग प्राइस से नीचे है। ये ऐसा स्टॉक है जो अपनी लिस्टिंग प्राइस से नीचे आके नहीं बैठा है, लगातार अभी भी 20% के आसपास का रिटर्न आपको दे रहा है। और मुझे लगता है कि अभी ये अंडर वैल्यूड है, क्योंकि ये काम क्या देखता है, अभी ये कामकाज तो मैं बता ही दिया कि रेल के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो भी इलेक्ट्रिफिकेशन है, जो भी कंस्ट्रक्शन का काम है, जो भी डेवलपमेंट का काम है, जैसे capacity augmentation, gauge conversion, metro projects, hill interior railway electrification workshop, तो ये रेलवे विकास निगम मतलब रेल के विकास डेवलपमेंट में सारा काम यही देखती है। तो ये इसका काम है। और छोटी प्राइस का स्टॉक है, लेकिन गवर्नमेंट की बढ़िया कंपनी, बहुत ज़्यादा मल्टी बैगर तो नहीं बनेगी ऐसा मैं नहीं कह रहा, लेकिन मुझे लगता है कि जब मार्केट में रैली आएगी या फिर हो सकता है कि तेईस के बाद एक ऐसे गवर्नमेंट हमें देखे कि परमानेंट कोई गवर्नमेंट स्टेबल गवर्नमेंट है, मार्केट को भी लगे कि भाई एक ऐसा ऐसी सरकार आ चुकी है जो पाँच साल तक हिलेगी नहीं, तो उस वजह से सारे आ, सारी कंपनियां अच्छी कंपनियां अच्छा काम करेंगी। इनको ऑर्डर्स भी हैं जो मिले हुए हैं, काफ़ी अच्छे मिल और भी मिलेंगे। तो जब इनकी इनकम होगी, इन नेट सेल्स बढ़ेगी, नेट प्रॉफिट बढ़ेगा, तो ऑब्वियसली शेयर प्राइस भी बढ़ेगा। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो चाहे इस पर फोकस कर सकते हैं। एक छोटे प्राइस की कंपनी है, गवर्नमेंट की कंपनी है, इसलिए बहुत ज़्यादा टूटने का प्रश्न पैदा ही नहीं होता। रेल मंत्रालय खड़ा हुआ है इनके बैकअप में। तो चलिए मैं अपना वीडियो यहीं पॉइंट अप करूँगा दोस्तों। आप कोई भी स्टॉक लेने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर मशवरा कर लें। Thank you.